Good morning students, आज का जो हमारा topic है, वो है animals and they are young ones. हमारे जो animals होते हैं, उनके बच्चों को हम क्या कहते हैं, आज हम इसके बारे में जानेंगे. सबसे पहले, लॉयन. अब लॉयन के बच्चे को हम क्या कहते हैं बच्चों? कब? लॉयन के बच्चे को हम क्या कहते हैं, लॉयन के बच्चों कब? ऐसे ही बच्चों tiger, टाइगर के बच्चों भी हम कब ही बोलते हैं? इसके बाद बच्चों horse, horse को क्या कहते हैं? घोडा, और horse का जो बेबी है उसको हम क्या कहते हैं? कॉल्ट डॉग डॉग मेंज कुत्ता अब कुत्ते के बच्चों को क्या रहते हैं पपी उसके बच्चों काओ काओ का जो बेबी है वो क्या होता है काओ उसके बाद बच्चों रैबिट रैबिट क्यो होता है खरगोश और उसका जो बेबी है उसका जो बच्चा है उसको क्या कहते है बनी उसके स्मॉल स्मॉल बच्चे होता है न छोटे छोटे उसके बाद बच्चों शीब भेड और इसके बेट देखो बच्चो शीप शीप को हिंदी में क्या कहते हैं भेड और शीप के बच्चे को हम क्या कहते हैं लैम ऐसे ही बच्चो डियर डियर क्या होता है हिरन और डियर का बच्चे को क्या कहते हैं फॉन फ्रॉग फ्रॉग क्या होता बच्चो मेंडग और मेंडग का जो बेबी होता उसको हम क्या कहते हैं टेड़ पॉल क्या कहते हैं टेड़ पॉल गूज गूज के जो बेबी है उनको हम कहते हैं गूजलिंग गूज बच्चो गूज को क्या बेबी को क्या है गूजलिंग ऐसे ही बच्चो डग डग क्या होती है बत्त और डग का जो बेबी है उसको क्या कहते हैं डग्लिंग डग के बेबी का नाम डग्लिंग अच्छा बच्चो चलो एक बार फिर से रिपीट करते हैं लोयन लोयन का जो बेबी है उसको हम क्या कहते हैं कब टाइगर टाइगर का जो बेबी है उसको क्या कहते हैं कब होर्स होर्स के बेबी को हम क्या कहते हैं कॉल्ट Dog, puppy, cow-cough, rabbit, bunny, sheep, lamb, deer, fawn, frog, tadpole, goose, goosling, duck, duckling, cat, kitten, pig, piglet चलो बच्चो, हो गया होगा सको? Thank you